Morning everyone. Today we read chapter 13 क्रिया, page number 102, part second. Second number पर पढ़ेंगे हम प्रयोग और संरचना के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं। तो प्रयोग और संरचना के आधार पर क्रिया के पांच भेद होते हैं। पहला सामान्य क्रिया। जब क्रिया एक पद में हो तो उसे सामान्य क्रिया कहते हैं। जैसे माला बाजार गई, यह आम का पेड़ है। इसमें क्रिया का एक पद है, अतः यह सामान्य क्रिया है। जैसे गई है एक पद है तो यह सामान्य क्रिया है। नेक्स्ट देखिए page नंबर 103। दूसरा है संयुक्त क्रिया। जब दो या दो से अधिक क्रियाओं से बने क्रियापद एक क्रिया के रूप में प्रयोग किए जाते हैं तो उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं। मतलब यहाँ पे दो या दो से अधिक जो क्रियाएं होती हैं उनसे मिलके जो क्रियापद बने होते हैं तो उन्हें संयुक्त क्रिया कहते हैं। जैसे बढ़ई कुर्सी अब बना रहा है, तो बना रहा है ये एक क्रियापद है। रूपम नाच रही है, तो नाच रही है यह एक क्रियापद है। तो इन वाक्यों में बना रहा है और नाच रही है संयुक्त क्रियाएं हैं। बना रहा है क्रिया तीन क्रियाओं बना, रहना और होना से मिलकर बनी है, जबकि नाच रही है क्रिया नाचना, रहना तथा होना क्रियाओं से मिलकर बनी है। इनमें पहली क्रिया मुख्य क्रिया है और दूसरी क्रियाएं सहायक क्रियाएं हैं। जैसे बड़ाई कुर्सी बना रहा है, तो अब बनाना या बना मुख्य क्रिया हो गई, रहा है सहायक क्रिया है। रूपम नाच रही है तो नाच हो गया मुख्य क्रिया और रही है सहायक क्रिया। गा तीसरा देखेंगे नाम धातु क्रिया। संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से बनी क्रियाएं नाम धातु क्रियाएं कहलाती हैं। जैसे किराएदार ने मकान मालिक का घर हथिया लिया और मैंने अपनी कमीज रंगवाई, तो हथिया लिया या हथियाना और रंगवाई जो है वो नाम धातु क्रियाएं हैं। कुछ नाम धातु क्रियाएं आपको नीचे भी दी गई हैं। संज्ञा से नाम धातु क्रियाएं जैसे रंग से रंगवाना, हाथ हथियाना, टक्कर टकराना, खर्च खर्चना, शर्म शर्माना, लज्जा लजाना, आलस अलसाना, झूठ झुटलाना, चक्कर चकराना, फिल्म फिल्माना, ये संज्ञा नाम धातु क्रिया है। अब सर्वनाम से नाम धातु क्रिया क्या बनेगी? जैसे अपना तो अपनाना, मैं मिमियाना।
विशेषण से नाम धातु क्रिया बनेगी, गर्म से गरमाना, साठ सठियाना, लंगड़ा लंगड़ाना, दोहरा दोहराना। घा चौथे नंबर की क्रिया देखेंगे, जिसे हम प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। जब कर्ता स्वयं कार्य न करके किसी अन्य को काम करने के लिए प्रेरित करता है, ऐसे वाक्य में प्रयुक्त क्रिया प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती हैं। जैसे माँ धोबी से कपड़े धुलवाती है, तो इसमें क्या हो रहा है? कार्य स्वयं नहीं हो रहा है, किसी अन्य से करवाया जा रहा है। माँ ने किससे कपड़े धुलवाए? धोबी से। प्रिया तोते को अमरूद खिलाती है, तो प्रिया तोते को खिला रही है अमरूद, खुद नहीं खा रही है। तो प्रेरणार्थक क्रिया के दो भेद होते हैं, प्रथम प्रेरणार्थक और द्वितीय प्रेरणार्थक। page number 104 देखिए। प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है? इस क्रिया में क्रिया के साथ आ जोड़ दिया जाता है। जैसे पढ़ में आ जोड़ेंगे तो पढ़ाया, लिख में आ जोड़ेंगे लिखाया, सौ में आ जोड़ेंगे सुलाया। ये प्रथम प्रेरणार्थक क्रियाएं होती हैं। द्वितीय प्रेरणार्थक क्रियाएं, इस क्रिया में क्रिया के साथ वा जोड़ा जाता है। जैसे पढ़ प्लस वा पढ़वाया, लिख प्लस वा लिखवाया, बन प्लस वा बनवाया। सामान्य क्रियाएं, प्रथम प्रेरणार्थक क्रियाएं और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रियाएं आपको नीचे दी गई हैं। जैसे दौड़ना, दौड़ाना, दौड़वाना, बैठना, बिठाना, बिठवाना, बनना, बनाना, बनवाना, लड़ना, लड़ाना, लड़वाना, पीना, पिलाना, पिलवाना, देखना, दिखाना, दिखवाना, कटना, कटाना, कटवाना। पांचवें नंबर पर पढ़ेंगे पूर्वकालिक क्रिया। जो क्रिया मुख्य क्रिया से पहले होती है उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। पूर्वकालिक क्रिया में अधिकतर क्रिया के साथ कर जुड़ाव होता है। जैसे बच्चा रो रो कर सो गया, रानी पढ़कर खेलने गई। इन वाक्यों में रो रो कर और पढ़कर पूर्वकालिक क्रियाएं हैं, क्योंकि ये मुख्य क्रिया से पहले घटित हुई हैं। क्योंकि बच्चा सोया बाद में है, पहले रो रो रोता रहा वो, और खेलने गई रानी तो पढ़कर खेलने गई है, मतलब खेलने बाद में गई, पहले पढ़ा है, तो ये काम मुख्य क्रिया से पहले हो रहे हैं, इसीलिए ये पूर्वकालिक क्रिया है। काल पढ़ेंगे अब। क्रिया और उसके भेदों के विषय में हम जान ही चुके हैं। कुछ क्रियाएं घट चुकी होती हैं तो कुछ क्रियाएं वर्तमान समय में हो रही होती हैं, तो कुछ क्रियाएं भविष्य में घटित होती हैं।
जैसे रेनू ने पुरस्कार जीता, अर्पणा चित्र बना रही है और ऋतु बाजार जाएगी। इन वाक्यों में क्रियाएँ अलग अलग समय में घटित हुई हैं। पहले वाक्य में जीता क्रिया घट चुकी है, क्योंकि रेनू ने पुरस्कार जीता मतलब वह जीत चुकी है। दूसरे में बना रही है मतलब अर्पणा चित्र बना रही है तो वर्तमान समय में यह क्रिया हो रही है मतलब अभी वो बना रही है चित्र। तथा तीसरे वाक्य में जाएगी क्रिया भविष्य में होगी, क्योंकि उसमें लिखा है ऋतु बाजार जाएगी मतलब वह भविष्य में जाएगी, अभी नहीं गई है, न जा चुकी है। नेक्स्ट देखिए page number 105। क्रिया के जिस रूप से उसके घटित होने के समय का बोध हो, अर्थात ये पता चले कि क्रिया अभी हो रही है, हो चुकी है या होगी, तो उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल। जैसा कि हमने इंग्लिश में भी पढ़ा है कि जो टेंस होते हैं, जिन्हें हम काल कहते हैं, वो तीन प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर। वैसे ही हम हिंदी में पढ़ेंगे भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल। भूतकाल क्या होता है? क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय में होने का बोध हो तो उसे हम भूतकाल कहते हैं। जैसे दादाजी सैर करने गए थे, वह गए थे पहले। मैंने निबंध लिख लिया, मतलब मेरा निबंध लिख चुका है। तो जो क्रिया बीते हुए समय में हो रही है तो इसीलिए हम इसे भूतकाल कहेंगे। भूतकाल के छह भेद होते हैं, सामान्य भूत, आसन्न भूत, अपूर्ण भूत, पूर्ण भूत, संदिग्ध भूत, हेतु हेतुमत भूत। पहला पढ़ेंगे सामान्य भूत। क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय में होने का बोध हो उसे हम सामान्य भूत कहते हैं। जैसे राखी ने चित्र बनाया, सुधा सो गई, अपूर्वा ने गीत सुनाया। तो ये क्रियाएँ जो हो रही हैं ये बीते हुए समय में हो रही हैं। दूसरा है आसन्न भूत। आसन्न अर्थात होता है निकट या पास। जब क्रिया कुछ समय पहले ही पूर्ण हुई हो अभी अभी, तो उसे हम आसन्न भूत कहते हैं। जैसे नीरा ने पाठ पढ़ लिया है, मतलब अभी पढ़ लिया है। सब्जी वाला अभी अभी गया है। रोमित आइसक्रीम ले आया, ले आ, लेकर आ गया, मतलब अभी लेकर आ गया है। तो ये होते हैं आसन्न भूत। अपूर्ण भूत क्या होता है? क्रिया के जिस रूप से उसके भूतकाल में होने का तो बोध होता है, पर यह ज्ञात नहीं होता कि क्रिया समाप्त हुई अथवा नहीं।
उसे हम अपूर्ण भूत कहते हैं। जैसे लोग समाचार सुन रहे थे, अब अभी तक सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं ये पता नहीं है, तो हमें क्रिया के समाप्त होने का बोध नहीं हो रहा है। राकेश टेलीफोन पर बात कर रहा था, कर रहा था, अब अभी भी कर रहा है या नहीं, उसकी बात समाप्त हुई है या नहीं, यह नहीं पता। नेताजी भाषण दे रहे थे, पिताजी टीवी देख रहे थे, तो ये सारी क्रियाएँ अपूर्ण हैं, इनके समाप्त होने का बोध नहीं हो रहा है, इसलिए यह अपूर्ण भूत में आएँगी। नेक्स्ट देखिए page number 106, पूर्ण भूत। जब क्रिया भूतकाल में पूरी हो चुकी हो उसे पूर्ण भूत कहते हैं, मतलब पहले ही पूरी हो चुकी हो। जैसे महिमा खाना बना चुकी थी, बारिश थम चुकी थी, बस स्टैंड बस बस स्टैंड से निकल चुकी थी, मैंने काम पूरा कर लिया था। तो ये सारी क्रियाएँ भूतकाल में ही पूरी हो रही हैं, इसलिए इन्हें पूर्ण भूतकाल कहते हैं। संदिग्ध भूत क्रिया के जिस रूप से कार्य के पूरा होने में संदेह हो, ना तो ये पता चले कि वह पूरा हुआ है और लगे भी कि जैसे पूरा हो रहा है, तो संदेह हो किसी चीज़ में तो उसे संदिग्ध भूत कहते हैं। जैसे स्कूल की छुट्टी हो चुकी होगी, देवांश टेनिस खेलने चला गया होगा, चला गया होगा, पता नहीं है गया है या नहीं, संदेह है। बच्चे खाना खाकर सो गए होंगे, चुनाव का नतीजा आ चुका होगा। तो ये सारे संदेह में जा रहे हैं, इसलिए इसको संदिग्ध भूत कहते हैं। हेतु हेतु मत भूत, जब क्रिया का संपन्न होना दूसरी क्रिया पर निर्भर हो तो उसे हेतु हेतु मत भूत कहते हैं। जैसे यदि वर्षा होती तो फसल भी अच्छी होती, यदि चुनाव होते तो मैं जरूर वोट देता, यदि परिश्रम करते तो सफलता मिलती। मतलब ये क्रियाएँ जो संपन्न हो रही हैं वह दूसरी क्रिया पर निर्भर हैं, तो इसलिए हम इसे हेतु हेतु मत भूत कहते हैं।